नमस्कार, IVTV देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ मौसम झा। इंडिया की तीसरी बैठक जो है मुंबई में चल रही है, उसका आज दूसरा और अंतिम दिन है। तो क्या कुछ बातें जो हैं वो आज शाम तक जो है वो सामने निकल के आने ही वाली हैं, जैसे कि टीम के जो जितने भी सदस्य हैं उनमें कौन-कौन से लोग जुड़ेंगे और जितनी भी तमाम चीज़ें हैं उस मीटिंग से जो भी निकल करके आएंगी वो शाम तक जो है क्लियर हो जाएगा। लेकिन अभी हमारे पास जो कुछ खबर निकल के सामने आ रही है उसमें लालू यादव ने नीतीश कुमार को लेकर के एक शर्त सामने रखा है कन्वीनर बनाने को लेकर के। तो इसी मुद्दे पे हमारे साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी आशुतोष मिश्रा, तो सर से जानेंगे। सर, क्या कुछ शर्तें हैं वो आप बताइए।
देखिए, आईएनडीआई की बैठक का एक सितंबर है तो दूसरा और अंतिम दिन आज है तीसरी बैठक का। इसके बीच में जब से बैठक शुरू हुई है या बैठक शुरू होने की तारीख का अनाउंसमेंट हुआ है, तभी से कई चर्चाएं चल रही है, कई शिगुफा छेड़ा जा रहा है, कई गॉसिप हो रही है, बातें हो रही है, राजनीतिक गलियारों में चर्चा गर्म है। अभी जो जानकारी है उसके मुताबिक ये सामने आ रही है कि नीतीश कुमार के सामने में लालू यादव ने एक शर्त रख दी है। शर्त संयोजक बनाने को लेकर है, यानी लालू यादव ये चाहते तो हैं कि नीतीश कुमार संयोजक बने और इसके लिए वो फील्डिंग बैटिंग सब कुछ कर रहे हैं, सियासी पिच भी तैयार कर रहे हैं, माहौल भी बनाने में लगे हुए हैं, लेकिन इसके पीछे उन्होंने एक शर्त रख दी है कि ये अगर आप बिहार की गद्दी तेजस्वी यादव के लिए सौंप देंगे तभी हम आपको कन्वेनर बनाएंगे या बनवाएंगे या आपके पक्ष में माहौल बनाएंगे। अब रही बात कि ये जो चर्चा है, ये जो जानकारी सामने आ रही है सूत्रों के हवाले से, तो उसमें ये देखने वाली बात है कि क्या नीतीश कुमार ने उनकी शर्त मान ली है, क्या उन्होंने कह दिया है कि तेजस्वी यादव को हम गद्दी सौंप देंगे, आप मुझे कन्वीनर बनाइए, बनवाइए, संयोजक बनवाइए और आने वाले दिनों में पीएम कैंडिडेट के तौर पर भी माहौल बनाइए, प्रोजेक्ट कीजिए। चूँकि नीतीश कुमार का हाल फिलहाल में जो बयान सामने आ रहा है, पहले तो वो पीएम कैंडिडेट के नाम पर कतराते रहे कि मैंने न मेरी कोई शर्त है, न मैं चाहता हूँ, न कोई महत्वाकांक्षा है, हम तो बस विपक्षी दलों को एकजुट करना चाहते हैं ताकि बीजेपी की सरकार को उखाड़ फेंका जाए और हम इसी मुहिम में लगे हुए हैं निस्वार्थ भाव से। बीच में कन्वेनर बनाने की चर्चा पहले पहली बैठक से ही हो रही है, यानी तेईस जून को जो बैठक हुई थी जिसमें पंद्रह दल आए थे विपक्षी दलों के, तभी ये बातें सामने आई थी कि नीतीश कुमार को इसका रिवार्ड मिल सकता है, इनाम मिल सकता है, उन्हें संयोजक बना करके आगे बढ़ाया जा सकता है और बाद में जो कहा जा रहा है कि संयोजक जो बनेंगे वो आने वाले दिनों में पीएम कैंडिडेट भी हो सकते हैं विपक्ष का। हालांकि पीएम कैंडिडेट के बारे में जो चर्चा है या विपक्षी दल जो बोल रहे हैं वो चुनाव के बाद ही जब बहुमत आ जाएगा, <clears throat> उनकी सीटें बहुमत के आंकड़े को पार कर जाएगी, तब जाकर के आपस में बैठ करके डिसीजन हुआ कि कौन पीएम बनेगा। लेकिन अभी चर्चा जरूर हो रही है कन्वीनर बनाए को लेकर। लेकिन नीतीश कुमार ने हाल फिलहाल में जो बयान दिया है, जब पत्रकारों ने पूछा था कि क्या आप संयोजक बनाए जा रहे हैं या क्या आप संयोजक बनना चाहते हैं, तब भी उन्होंने वही बातें रिपीट की जो पीएम पद के उम्मीदवार के तौर पर करते थे। उन्होंने कहा कि मेरी कोई महत्वाकांक्षा नहीं है, मैं कुछ नहीं चाहता हूँ। बीच में एक खबर ये भी सामने आई थी कि उन्होंने ही रिकमेंड किया है कि मैं नहीं बनना चाहता हूँ, कांग्रेस का ही कोई, अब कांग्रेस ही अपना में से किसी को बना ले। तब मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम भी सामने आया था कि उनको बनाया जा सकता है, वो कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं और उनका भी एक्सेप्टेंस कमोबेश नीतीश कुमार की इतना तो नहीं है, लेकिन उसके आसपास में है। सब लोग मतलब उनको एक शालीन नेता के तौर पर और मिलनसार नेता के तौर पर समझते हैं। अब इसी बीच में जब दूसरी तीसरी बैठक की दू, के दूसरे दिन का अंतिम दिन है, मतलब दूसरा दिन है, तब ये बातें सामने आ रही है, चर्चा शुरू हो गई है कि लालू यादव ने ऐसी शर्त रखी है और जो तस्वीरें जो बैठक के सामने निकल के आ रही है उस तस्वीर को भी देखकर लग सकता है कि लालू यादव कितना इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं इस नया जो गठबंधन बना है I N D I N D I A को बनाने में। नीतीश कुमार की जो भी है बातें वो तो पता चल ही रही कि नीतीश कुमार ने मुहिम की शुरुआत की थी, लेकिन उस मुहिम को सफल बनाने में लालू यादव या तेजस्वी यादव का रोल बहुत अहम है। चूँकि आपको याद भी होगा कि सोनिया गांधी से जब मुलाकात की बातें सामने आई थी तब नीतीश कुमार को लेकर लालू यादव ही गए थे उनसे मिलवाने के लिए। लास्ट टाइम में चिकन मटन पार्टी हुई थी मीसा भारती के घर पे, तब राहुल गांधी के को बुलाया गया था और तेजस्वी यादव और लालू यादव ही थे। सोनिया गांधी से भी लालू यादव मुलाकात करते रहते हैं और जो तस्वीरें सामने आई है इससे पता चलता है कि इनकी बॉन्डिंग कितनी अच्छी है। नीतीश कुमार पे शायद चूंकि वो इधर उधर पाला बदलते रहे हैं, ऐसा ऐसी छवि बनाई जा चुकी है, बन गई है, तो लालू यादव का एकमात्र शुरू से ही बीजेपी के विचारधारा के खिलाफ राजनीति करते रहे हैं, तो उन पर ज़्यादा ट्रस्ट है, इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए किसी को भी। तो बॉन्डिंग कितनी अच्छी है और उनकी बातें कितनी सुनी जाती है, समझी जाती है, मानी जाती है, वो जो बैठक की जो तस्वीर भी सामने आई है उसको देख पर देखकर भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। सोनिया गांधी के जो कि इंडिया की लार्जेस्ट सेकेंड लार्जेस्ट पार्टी है कांग्रेस, उसकी सुप्रीमो है वो, उनके पास में बैठे हुए हैं लालू यादव और उनसे गुफ्तगू करते नजर आ रहे हैं। उसके अलावा जो नीतीश कुमार हैं वो मल्लिकार्जुन खड़गे उनकी बाईं तरफ है और दाईं तरफ टीएमसी है, और लालू यादव के बगल में केजरीवाल बैठे हुए हैं। यानी कि तस्वीर के कई मायने निकाले जा रहे हैं। एक तो ये कि केजरीवाल और कांग्रेस के बीच में नज़दीकियां बढ़ाने की कोशिश हो रही है, इधर नीतीश कुमार मतलब लालू यादव कर रहे हैं, और इधर नीतीश कुमार कांग्रेस और टीएमसी के बीच में नज़दीकियां बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। चूँकि ये दोनों एक दूसरे के धुर विरोधी हैं। पश्चिम बंगाल में कांग्रेस राइवल है टीएमसी की, और पंजाब हो चाहे दिल्ली में हो कांग्रेस से ही लड़ती आई है केजरीवाल की पार्टी आप। गुजरात में भी कहा जाता है कि कांग्रेस को हराने में अहम भूमिका रही है आपकी। अगर कांग्रेस आप वहां पर दमदार तरीके से चुनाव नहीं लड़ती तो शायद ये स्थिति नहीं होती कि जोरदार बहुमत से बीजेपी नहीं आती, कांग्रेस की स्थिति अच्छी रहती। तो इनको भी आपस में तालमेल बिठाने में इन लोगों की अहम भूमिका है। दूसरी बात ये बताने और जताने की भी कोशिश हो रही है कि अगर आप तैयार होते हैं तो हम आपके लिए कितने मुफीद हैं, कितने सटीक हथियार हो सकते हैं आपको देश की गद्दी मतलब पीएम की गद्दी तक पहुंचाने में। और नीतीश कुमार को ये पता है कि लालू यादव और तेजस्वी यादव जब तक ऐसा नहीं चाहेंगे तब तक उनके लिए पीएम की कुर्सी पाना आसान काम नहीं है। अब जो बातें सामने आ रही है इसमें ये देखा जा सकता है कि अगर नीतीश कुमार कन्वीनर बनाए जाते हैं, संयोजक बनाए जाते हैं, तो ये माना जा सकता है कि शायद उन्होंने लालू यादव और की शर्त मान ली है।
तो सर, जैसे कि तस्वीरें सामने निकल करके आ रही हैं, सोनिया गांधी और लालू यादव जिस तरीके से रूबरू हो रहे हैं, एक दूसरे से बात कर रहे हैं, और तो क्या इसमें ये चीज़ देखा जा सकता है कि ये दोनों मिल करके जो है नीतीश कुमार को कहीं ना कहीं मना लेंगे, वो जो सीएम की कुर्सी है वो छोड़ देंगे तेजस्वी के लिए?
ये भी चर्चा है कि सोनिया गांधी को ही इसमें मीडिएट करने के लिए लालू यादव कन्विंस कर सकते हैं कि आप ही नीतीश कुमार से बात कीजिए और तेजस्वी के लिए गद्दी छुड़वाइए, और आप ये कन्विंस कीजिए, उनको कंफर्म कीजिए कि हम लोग आप ही को आने वाले दिनों में अभी भी कन्वेनर इस बैठक में हो जाए तो नहीं तो आने वाले दिनों में कन्वेनर भी बनाएंगे या फिर पीएम पद के, के उम्मीदवार के तौर पर प्रोजेक्ट करने वाले हैं। ऐसा आश्वासन दे दीजिए आप, ताकि वहाँ पर नीतीश कुमार ये आश्वस्त हो जाए तब जाकर। चूँकि कहा जाता है कि नीतीश कुमार को विरोधी कुर्सी कुमार भी कहते हैं, तो नीतीश कुमार तब तक अपनी कुर्सी नहीं छोड़ेंगे, ये जग जाहिर है, जब तक उनको नेक्स्ट कुर्सी जो मिलने वाली है वो तय ना हो जाए। तो पहले तो ये कहा जा रहा था कि बहुत आसान काम नहीं है विपक्षी दलों को जोड़ना और उस पद तक जाना, चूँकि नरेंद्र मोदी के पास विजन है या नरेंद्र मोदी बेहद लोकप्रिय, जो सर्वे आया हाल फिलहाल में अस्सी फीसदी इंडिया देश दुनिया के लोग उनको पसंद करते हैं, तो इसीलिए सोनिया गांधी का रोल अहम होता है, चूँकि लालू यादव पे हो सकता है कि एक बार लालू यादव के कहने पर वो ना सुने, लेकिन सोनिया गांधी अगर कह देती हैं तो ज़रूर नीतीश कुमार मान जाएंगे। तो ये भी कोशिश हो रही है। और इतना आप गांठ बांध लीजिए, इतना तय है कि अगर नीतीश कुमार इस बैठक के बाद पीसी जब होती है, अगर नीतीश कुमार को कन्वीनर बनाया जाता है तो आप ये मान कर चल सकती हैं कि बिहार की सियासत में भी बदलाव होगा। यानी कि नीतीश कुमार 2025 में उन्होंने तो कही रखा है कि तेजस्वी के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा, उससे पहले ही शायद तेजस्वी यादव के लिए गद्दी छोड़ दें, यानी तेजस्वी यादव की ताजपोशी हो जाए, मुख्यमंत्री बनाया जाए। लेकिन अगर वो नहीं बनाए जाते हैं तो ये ये भी समझा जा सकता है कि शायद वो राजी नहीं हैं कुर्सी छोड़ने के लिए, तभी तो वो कन्वीनर नहीं बनने की बात करें कि मुझे नहीं बनना है, मतलब कि वो कुर्सी नहीं छोड़ने वाले हैं मुख्यमंत्री की। तो ये दोनों चीज़ें हैं, देखने वाली बात हुई कि क्या रिजल्ट निकल पाता है। और इस बार के मतलब इस डिसीजन के बाद से ये भी होगा कि क्या 2025 में भी अगर वो इसके लिए तैयार नहीं होते हैं कन्वीनर बनने के लिए या पीएम उम्मीदवार बनने के लिए, तो क्या कहीं आने वाले दिनों में उनका मन भी नहीं बदल जाए कि 2025 में भी वो कहें कि भाई ऐसी ऐसी परिस्थिति है तो फिर हम ही सीएम रहेंगे। तो ये तमाम चीज़ें हैं, मुझे लगता है कि इसका जवाब देर शाम तक ज़रूर निकल जाएगा कि क्या होता है, कौन कन्वीनर बनाया जाता है, कौन सह संयोजक बनाए जाते हैं, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम क्या होता है, सीट शेयरिंग का फॉर्मूला क्या सामने आता है, किस नेता को क्या अहम भूमिका रहने वाली है, सब कुछ से पर्दा उठ सकता है देर शाम जब बैठक समाप्त हो जाएगी और पीसी होगी तब।
सर, इंडिया अभी आया है और, अ, काफ़ी मतलब महीनों से अटकलें लगाई जा रही थी कि नीतीश कुमार कभी, अ, तेजस्वी यादव के लिए अपनी कुर्सी यानी कि सीएम की कुर्सी नहीं छोड़ेंगे। तो आपका क्या विचार है, आपको क्या लगता है कि अभी जो भी बातें सामने निकल करके आ रही है इंडिया को, इंडिया की बैठक को लेकर के, उनको संयोजक बनाने को लेकर के, तो क्या नीतीश कुमार कहीं ना कहीं अगर मान गए तो तेजस्वी यादव के लिए अपनी सीएम की कुर्सी छोड़ देंगे?
बिल्कुल, देखिए रास्ता कुछ जोर ज़बरदस्ती से नहीं निकालने की बात सामने आ रही है, सब हंसी खुशी से हो जाए वही कोशिश हो रही है, नहीं तो जबरन तो बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। जैसा कि कहा भी जा रहा है, विरोधी आरोप भी लगाते रहे कि नीतीश कुमार को गद्दी से हटा दिया जाएगा, यही डील हुई है। हालांकि लालू यादव ने लास्ट टाइम भी डिनाई किया था कि ऐसी कोई डील नहीं हुई कि तेजस्वी यादव को सीएम बनाएंगे तभी हम वो फिलहाल सीएम रह पाएंगे। लेकिन राजनीति में कहा जाता है कि जो बातें मीडिया में कही जाती है असल में हूबहू वैसे ही नहीं होती है, कुछ बातें नहीं कही जाती है और वही होती है। तो वही देखना है। मुझे लगता है कि ज़्यादा वक्त नहीं बचा है, थोड़ा सा दर्शक इंतज़ार कर लें। सारे जो भी किंतु परंतु हैं, जो सारे सवाल हैं जो मन में जेहन में उठ रहे हैं, उन सारे सवालों से पर्दा उठ जाएगा देर शाम तक।
तो बस कुछ ही पल रह गया है, उसके बाद आप देख पाएंगे जो भी पीसेस वगैरह होंगे, उसके बाद जो भी चीज़ें तय हुई है सारी चीज़ें जो है एक एक करके सामने आ जाएगी और जो भी मन में डाउट्स हैं सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। और उसके बाद फिर जो भी बात आती है, खबर आती है, उसको लेकर के हम आपके साथ हाजिर होंगे। तब तक बने रहिए IVTV पे। धन्यवाद।